अब आइए देखिए विनिमय विपत्र के प्रकार कौन-कौन से हैं। तो विनिमय विपत्र के प्रकार को सबसे पहले हम देखेंगे स्थान के आधार पर, जिसके बारे में हम पहले भी जान चुके हैं। स्थान के आधार पर ये दो प्रकार के होते हैं, देशी विपत्र और विदेशी विपत्र। देशी विपत्र यानी कि ऐसे विपत्र जिनके क्रेता और विक्रेता एक ही देश में होते हैं, और दूसरा विदेशी विपत्र यानी कि ऐसे विपत्र जिनके क्रेता और विक्रेता अलग-अलग देशों में रह रहे होते हैं। तो स्थान के आधार पर वर्गीकरण, उसके बाद हम प्रयोग के आधार पर वर्गीकरण करते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है कि प्रयोग मतलब हम उस विपत्र को यूज़ कहाँ पर कर रहे हैं। तो प्रयोग के आधार पर हम इन विपत्रों को दो भागों में बांटते हैं, एक तो व्यापारिक आधार पर और दूसरा पारस्परिक सहयोग के आधार पर। तो व्यापारिक आधार पर तो हमने देखा कि दिन प्रतिदिन के जो क्रय विक्रय होते हैं, साथ में जो भी हम लोग व्यापारिक व्यवहार करते हैं, भुगतान करते हैं, उधार सौदे करते हैं, उसमें इन विपत्रों को लिखा जाता है, जिसके बारे में अभी तक हम जानते आ रहे हैं। लेकिन दूसरा एक पहलू इसका होता है जिसे हम कहते हैं परस्पर सहायता के लिए लिखा जाता है, यानी केवल एक पक्ष से दूसरे पक्ष को राशि किसी तरीके से मिल सके, उसकी आवश्यकता पूरी हो सके, उसकी हेल्प हो सके, इसके लिए ये विपत्र लिख दिया जाता है। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें जो हमको जाननी जरूरी है वो ये है कि यहाँ किसी प्रकार का कोई सौदा या कोई क्रय विक्रय नहीं होता है। इसका जो उद्देश्य होता है वो केवल व्यापारियों के लिए एक दूसरे की पारस्परिक सहायता करना ही होता है। तीसरा जो आधार है वो है समय के आधार पर। समय के आधार पर विपत्रों को दो भागों में बांटा गया है, दर्शनी बिल और मियादी बिल। दर्शनी बिल के बारे में हम पहले से जान चुके हैं, जो दर्शन यानी प्रस्तुत, जैसे ही उनको प्रस्तुत किया जाए वैसे ही उनको पेमेंट किया जाए। मियादी यानी कि निर्धारित समय अवधि, यानी कि ऐसे बिल जिनमें समय अवधि जो होती है भुगतान की वो पूर्व निश्चित होती है। प्राप्तकर्ता के आधार पर अगर हम देखें तो भी ये दो प्रकार के होते हैं, एक वाहक और दूसरा आदेशित। वाहक यानी जिसके पास वो बिल है, जो प्रस्तुत करेगा उसको राशि मिलनी है। आदेशित यानी कि जिसका नाम आदेशित किया गया है लेखक के द्वारा उस विपत्र में, जिस व्यक्ति को आदेशित किया गया है विपत्र की राशि प्रदान करने के लिए उसको प्रदान कर दिया जाएगा। बही खाते के आधार पर देखें तो हमने देखा था कि सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक हमारा जो है वो बही खाते के आधार पर विपत्रों का विभाजन है, जिसमें हमने देखा प्राप्य विपत्र और देय विपत्र, जिसको हमने बहुत अच्छे से पहले समझ चुके हैं हम कि प्राप्य विपत्र क्या है। विक्रेता जो कि लेखक होता है, जो विपत्र लिखता है, क्योंकि उसको इस विपत्र पर भुगतान प्राप्त करना होता है, इसलिए वो प्राप्य विपत्र कहलाता है। दूसरा पक्षकार देय विपत्र यानी क्रेता या स्वीकर्ता, क्योंकि वो उस विपत्र पर राशि देता है, इसलिए उसके लिए वो देय विपत्र कहलाता है।
तो यहाँ पर हमने अलग-अलग प्रकार से विपत्रों का वर्गीकरण देखा। मुख्य रूप से मैंने आपको बार-बार बताया कि प्राप्य विपत्र और जो देय विपत्र हैं, ये दोनों हमारे हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए प्राप्य विपत्र और देय विपत्र में अंतर क्या है, इस पर एक नज़र डालें।
प्राप्य विपत्र एवं देय विपत्र में अंतर। लेखन के आधार पर प्राप्य विपत्र ऋणदाता द्वारा लिखा जाता है, जबकि देय विपत्र ऋणी या देनदार द्वारा स्वीकृत किया जाता है। दूसरा, भुनाने के आधार पर प्राप्य विपत्र बैंक या अन्य व्यापारी द्वारा बट्टे पर भुनाया जा सकता है, जबकि देय विपत्र का देनदार भुगतानकर्ता होता है, अतः इसे भुनाया नहीं जाता है। तीसरा, राशि के आधार पर प्राप्य विपत्र की दशा में लेखक राशि का प्राप्तकर्ता होता है, जबकि देय विपत्र की दशा में राशि का भुगतान स्वीकर्ता को करना पड़ता है। चौथा, संपत्ति या दायित्व की दशा में प्राप्य विपत्र व्यापार की संपत्ति होती है, जबकि देय विपत्र व्यापार का दायित्व होता है। पांचवा, बेचान के आधार पर बेचान द्वारा प्राप्त किया गया विपत्र ही प्राप्य विपत्र होता है, जबकि देय विपत्र के अंतर्गत बेचान से दायित्व अप्रभावित रहता है। छठवां, वापसी के आधार पर प्राप्य विपत्र की राशि प्राप्त होने पर विपत्र स्वीकर्ता को लौटा दिया जाता है, जबकि देय विपत्र का भुगतान कर देने पर विपत्र लेखक से वापस आ जाता है।
तो आपने देखा कि विनिमय विपत्र के अंतर्गत प्राप्य विपत्र और देय विपत्र क्या है और ये एक दूसरे से किस प्रकार अलग-अलग है। अब आइए देखते हैं कि आखिर विनिमय विपत्र की उपयोगिता क्या है, क्यों लिखा जाता है, क्यों जरूरी है, क्या लाभ होता है विनिमय विपत्र को लिखने से, इसका प्रयोग करने से। तो जिस प्रकार व्यापार में अलग-अलग पक्षकार होते हैं, उन पक्षकारों का अपना अलग-अलग स्थान होता है, अलग-अलग उपयोगिता होती है। बिल्कुल इसी तरह विनिमय विपत्र की भी उपयोगिता अलग-अलग पक्षकारों के लिए अलग-अलग हो सकती है। तो आइए इन अलग-अलग पक्षकारों के आधार पर देखिए कि इनके लिए विनिमय विपत्र किस तरह से उपयोगी है। यहाँ हम विनिमय विपत्र की उपयोगिता को तीन भागों में बांटकर जानेंगे, जिसमें पहला होगा लेनदार, दूसरा देनदार और तीसरा अन्य पक्षकार जो हैं। तो लेनदार के लिए किस प्रकार से उपयोगी है विनिमय विपत्र, एक नजर डालें। तो सबसे पहली बात तो ये ऋण का लिखित प्रमाण होता है, क्योंकि हमने इसकी विशेषताओं में देखा कि ये लिखित होता है, यानी कि किसी भी प्रकार से जो स्वीकर्ता होता है जो क्रेता होता है वो अपनी बातों से मुकर नहीं सकता है। उसने उधार धनराशि का माल खरीदा है, उसको एक निश्चित अवधि के बाद पैसा जो है वो भुगतान करना है, इस बात का एक लिखित में प्रमाण होता है विनिमय विपत्र। दूसरा हम देखें तो लेनदार के लिए ये हस्तांतरण की सुविधा भी देता है। हमने देखा कि किस प्रकार ये जो विपत्र होता है वो अगर वाहक है तो जिसका प्राप्त करता है, यानी जिसके पास ये विपत्र है उसको ही विपत्र की राशि का भुगतान किया जाएगा। आगे क्रियात्मक प्रश्नों में हम देखेंगे कि किस प्रकार ये विपत्र जो है वो हस्तांतरणीय होते हैं, यानी एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को दे दिए जा सकते हैं। जिस व्यक्ति के पास ये विपत्र होता है वही उसका स्वामी होता है और वही उस विपत्र पर, उस विपत्र में जो धनराशि निश्चित की गई है उसको प्राप्त करने का अधिकारी होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि व्यापार का विस्तार भी इसके माध्यम से किया जा सकता है। कई बार हमने देखा कि व्यापारी जो होता है केवल नगद व्यवहार से ही उसका व्यापार नहीं चलता है। बहुत सारे व्यापारी ऐसे होते हैं जिनको अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए उधार क्रय विक्रय भी करना होता है। अब ऐसी कंडीशन में उधार विक्रय जो होता है वो थोड़ा सा डाउटफुल होता है, पैसे के डूबने की संभावना होती है, तो वहाँ पर विनिमय विपत्र का प्रयोग किया जा सकता है। यानी विनिमय विपत्र को एक माध्यम मानकर उधार विक्रय करके एक व्यापारी जो है वो अपने व्यापार का विस्तार कर सकता है। वैसे ही एक उपयोगिता ये भी है कि ये नगद धन का संग्रहण इसके माध्यम से आसानी से किया जा सकता है, क्योंकि एक प्रकार का प्रपत्र विलेख होता है। इसको हम बैंक से बट्टे पर भुनाकर इसकी धनराशि को बहुत आसानी से नगद रूप में प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसका जो भुगतान होता है, भुगतान का जो समय होता है वो निश्चित होता है। हमने उदाहरणों में देखा कि किस प्रकार एक विक्रेता या लेखक निश्चित रूप से लिख देता है कि कितनी अवधि के बाद, कितने समय के बाद धनराशि का भुगतान किया जाएगा, तो अवधि जो होती है प्राप्त करने की, पैसा भुगतान करने की, वो पूर्व निश्चित होती है। और ठीक इसी प्रकार भुगतान का जो पैसा होता है वो भी पहले से ही निर्धारित कर दिया जाता है कि कितनी अमाउंट, कितने पैसे का भुगतान किया जाएगा। तो इन सब चीज़ों को दृष्टिगत रखते हुए लेनदारों के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। दूसरे पक्ष की हम बात करें देनदार की, तो ये देनदार के लिए कैसे उपयोगी है? तो एक तो उधार क्रय में इसको सुगमता होती है, वो बहुत आसानी से उधार क्रय कर लेता है, विनिमय विपत्रों के माध्यम से गारंटी दे सकता है वो विपत्र के विक्रेता को कि वो इतनी धनराशि का भुगतान करेगा, और उसी पर विश्वास करके एक विक्रेता जो होता है वो क्रेता को उधार माल बेच देता है।
दूसरी एक उपयोगिता यह है कि ऋण चुकाने में भी सुविधा होती है, क्योंकि कुछ निश्चित समयावधि दे दी जाती है, अनुग्रह दिवस दे दिया जाता है, कुछ शर्तों के अधीन एक्स्ट्रा जो रियायत है वो दे दी जाती है, तो ये जो उधार है उसको चुकाने में आसानी होती है। तीसरी एक उपयोगिता होती है जब भुगतान की निश्चितता हो जाती है, यानी कि पहले से उसको पता रहता है कि कितनी धनराशि का भुगतान करना है, तो उसी के अनुसार वो अपने धन की व्यवस्था कर सकता है। अब लेनदार और देनदार के अलावा कुछ अन्य पक्षकार या कुछ अन्य उपयोगिता भी विनिमय विपत्र की होती है। आइए इस पर एक नज़र डालें। तो सबसे पहले इसकी उपयोगिता तो ये है कि ये मुद्रा की बचत करता है। कैश में हमको ट्रांजैक्शन नहीं करना पड़ता, कैश को हम बचा सकते हैं और उसकी जगह पर हम विपत्रों का हस्तांतरण करके वस्तुओं का क्रय विक्रय, माल का क्रय विक्रय कर सकते हैं। दूसरा ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इसमें धन को भेजने के साधन की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत प्रॉब्लम होती है, पहले भी जब व्यापार होता था तो हम देखते थे कि कहीं पर किसी के कैशियर से लूटपाट हो गई, किसी कहीं पर चोरी, डकैती, मर्डर, इस तरह की घटनाएं, अनैतिक कृत्य होते रहते थे। तो ये जो विपत्र है इसके माध्यम से इस तरह की घटनाओं के होने की संभावनाएं कम होती है। बहुत बड़ी मात्रा में अमाउंट एक जगह से दूसरी जगह भेजना कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुश्किल काम है, तो केवल विपत्रों के माध्यम से वस्तु का क्रय विक्रय कर लेना ये थोड़ा सा सुगम माध्यम होता है। एक उपयोगिता ये भी है कि इससे योजना बनाने में काफ़ी आसानी होती है, क्योंकि जो विक्रेता होता है उसको मालूम होता है कि कितने समय के बाद उसको कितनी धनराशि कहाँ से मिलने वाली है, तो उस धनराशि के आवक के आधार पर वो अपनी योजनाएं बना सकता है। इसी प्रकार एक लाभ इसमें यह है कि विदेशी भुगतान में सरलता होती है इससे, क्योंकि हमने देखा कि जो विदेशी जो विपत्र होते हैं उसमें जो धनराशि, उसमें जो व्यापार व्यवहार किए जाते हैं वो विदेशी मुद्रा में ही किए जाते हैं। तो यहाँ पर विदेशी जो धनराशि का भुगतान करना होता है विदेशी मुद्रा में, वहाँ पे सरलता होती है। और साथ ही साथ और साथ ही साथ एक प्रकार से इन विपत्रों का प्रयोग करने से दोनों ही व्यापारी को आर्थिक सहायता होती है, चाहे वो क्रेता व्यापारी हो चाहे विक्रेता व्यापारी। एक तो क्रेता व्यापारी के पास अगर उस समय जबकि उसको माल की आवश्यकता है, अगर धन नहीं है तो वो इन विपत्रों के माध्यम से कुछ दिनों की रियायत में वो माल प्राप्त कर सकता है। और विक्रेता व्यापारी को क्योंकि उसको भी अपना स्टॉक बेचना होता है, तो इस विपत्र में वो विश्वास करके कि वो जो धनराशि निश्चित की गई है कुछ समय के पश्चात वो ज़रूर ही क्रेता से प्राप्त हो जाएगी, ये मानते हुए वो अपने बनाए गए माल या खरीदे गए माल को बहुत आसानी से बेचकर अपने व्यापार का विस्तार भी कर सकता है।
अब आइए देखते हैं विनिमय साध्य विलेखों का दूसरा प्रकार यानी कि प्रतिज्ञा पत्र। हालांकि हमने देखा कि विनिमय साध्य विलेखों में विनिमय विपत्र सबसे ज़्यादा प्रचलित है। हम जिन क्रियात्मक प्रश्नों को हल कर रहे हैं वो भी विनिमय विपत्र से ही संबंधित है, लेकिन क्योंकि हम विनिमय साध्य विलेखों के बारे में यहाँ जान रहे हैं तो प्रतिज्ञा पत्र को भी एक संक्षेप में जान लेना जरूरी है। आइए जानते हैं प्रतिज्ञा पत्र क्या है। जैसे कि नाम से स्पष्ट हो जा रहा है कि प्रतिज्ञा पत्र यानी कि प्रोमिसरी नोट, किसी बात की प्रतिज्ञा और वो भी लिखित में। एक उदाहरण से हम समझे तो प्रतिज्ञा पत्र एक ऐसा लिखित पत्र है जिसमें एक पक्षकार दूसरे पक्षकार को किसी बात की प्रतिज्ञा करता है दूसरे पक्षकार से। मान लीजिए एक व्यक्ति, हम देखते हैं कि व्यवहार में बहुत सारे लोग जो क्रय विक्रय करते हैं वो उधार होता है। प्रत्येक व्यापारी अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए, विक्रय को बढ़ाने के लिए उधार क्रय विक्रय जरूर करता है। मान लीजिए एक क्रेता व्यापारी है जिसे कुछ माल की जरूरत है और उस समय उसके पास पैसा नहीं है, तो वो विक्रेता व्यापारी से आग्रह करता है कि कुछ समय के लिए उसको वो उधार माल दे दे। एक निश्चित अवधि के बाद वो उस माल की जो भी धनराशि होती होगी वो जो विक्रेता व्यापारी है उसको वापस कर देगा। लेकिन ये तो बात हुई कहने की। मान लो अगर विक्रेता व्यापारी उस क्रेता व्यापारी को माल दे दे और फिर क्रेता व्यापारी मुकर जाए, ना दे पैसा, तो इन सब असंभावनाओं से बचने के लिए जो क्रेता और विक्रेता है वो सहारा लेते हैं प्रोमिसरी नोट यानी कि प्रतिज्ञा पत्र का। एक उदाहरण से हम देख रहे हैं, ए एक क्रेता व्यापारी है, बी विक्रेता व्यापारी है। ए माल उधार क्रय करना चाहता है किससे? बी से। ए और बी के मध्य ये समझौता हो जाता है, ए उससे आग्रह करता है, बी उसको मान जाता है। अब ऐसी कंडीशन में ए जो है वो जो प्रतिज्ञा देगा कि मैं तुम्हारा पैसा यानी कि बी का पैसा एक निश्चित समय के बाद वापस करूंगा, उसको वो लिखित में देगा। लिखित प्रतिज्ञा पत्र उसको देगा जिसमें ये लिखा रहेगा कि जो भी धनराशि जितने माल के लिए वो प्रतिज्ञा पत्र लिख रहा है, यानी कि जितना माल वो उधारी खरीद रहा है उतनी धनराशि एक निश्चित समय के पश्चात वो विक्रेता व्यापारी को दे देगा। इस प्रतिज्ञा पर वो पत्र पर वो अपना सील, साइन, हस्ताक्षर करता है, मुद्रांक करता है। आगे हम और देखेंगे कि किन किन चीज़ों को यहाँ पर प्रयोग में लाया जाता है। इस तरह से ये लिखित प्रतिज्ञा पत्र को बी व्यापारी को यानी कि विक्रेता जो व्यापारी है उसको देता है।
तो इस तरह का जो व्यवहार होता है, जो उधार क्रय विक्रय के लिए प्रयोग किया जाता है, प्रतिज्ञा पत्र के रूप में एक लिखित प्रपत्र जो होता है, यही प्रतिज्ञा पत्र कहलाता है। तो आपने देखा कि क्रय विक्रय की दशा में एक क्रेता व्यापारी किस तरह से विक्रेता व्यापारी को विपत्र देता है और बदले में उसके जो जरूरत का सामान, जो माल रहता है, उसको प्राप्त करता है। हमने ये भी देखा कि केवल क्रय विक्रय की ही दशा में नहीं, बल्कि एक व्यक्ति अगर दूसरे व्यक्ति से उधार लेना चाहे तो भी प्रतिज्ञा पत्र के माध्यम से वो बहुत आसानी से उधार पैसा ले सकता है। सुरक्षित लेन देन के लिए प्रतिज्ञा पत्र का प्रयोग किया जाता है। आइए इसकी कुछ परिभाषाओं पर एक नजर डालें। तो आपने प्रतिज्ञा पत्र की परिभाषा देखी भारतीय विनिमय साध्य विलेख अधिनियम के अनुसार। इन परिभाषाओं के आधार पर हम इसकी कुछ विशेषताओं को अगर निकालें तो हम देखते हैं कि सबसे पहले तो ये एक लिखित प्रपत्र होता है, जैसे कि हमने पहले भी जाना, केवल क्रेता व्यापारी द्वारा विक्रेता व्यापारी को ये कह देना कि मैं आपके विपत्र पर लिखी राशि का भुगतान कर दूंगा, ये पर्याप्त नहीं होता। प्रतिज्ञा पत्र जो होता है वो लिखित में होना चाहिए। दूसरी सबसे बड़ी विशेषता होती है प्रतिज्ञा पत्र की निश्चित राशि। जितनी राशि के माल का क्रय विक्रय हुआ है, अगर उसमें कुछ बट्टा है, कुछ अतिरिक्त राशि है जो जुड़ी हुई है, जो भी कम ज़्यादा है, लेकिन एक निश्चित राशि होनी चाहिए, पहले से ही निश्चित राशि होनी चाहिए और उसी राशि का उल्लेख प्रतिज्ञा पत्र में किया जाना चाहिए। तीसरी इसकी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि यह शर्त रहित रहता है। किसी भी तरह की शर्त इसके अंतर्गत नहीं होगी कि अगर ऐसा हुआ तो मैं तुमको पैसा दूंगा, अन्यथा नहीं दूंगा, कोई कंडीशन, कोई शर्त कुछ भी नहीं होनी चाहिए। क्रेता व्यापारी जो भी निश्चित करता है समय और जो भी धनराशि निश्चित होती है उसको उस समय के पश्चात विक्रेता को देना ही पड़ता है। चौथी और महत्वपूर्ण बात, इसमें लेखक के हस्ताक्षर होने बहुत जरूरी है। लेखक यानी कि जो क्रेता होता है, क्रेता व्यापारी ही लिख के देता है कि मैं इस राशि को इस समय के पश्चात आपको दूंगा, यानी कि यहाँ पे लेखक कौन हुआ, क्रेता। जबकि विनिमय विपत्र के अंतर्गत हम देख रहे थे कि विपत्र का जो लेखक होता है वो विक्रेता व्यापारी होता है और वो क्रेता के नाम से लिखता है, क्रेता उस पर स्वीकृति देता है और वापस विक्रेता व्यापारी अपने पास उसको रखता है। यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि जो क्रेता होता है, जो माल खरीदता है, वही प्रतिज्ञा पत्र लिखता है और वो विक्रेता व्यापारी को दे देता है। इसमें किसी प्रकार की स्वीकृति या अस्वीकृति का कोई स्थान नहीं होता है। तो जो लिखता है वही लेखक होता है, यानी कि क्रेता व्यापारी ही लेखक होता है। इस विपत्र पर क्रेता व्यापारी के हस्ताक्षर होने बहुत जरूरी है। यहाँ पर विक्रेता व्यापारी के हस्ताक्षर का कोई महत्व नहीं है, वो स्वीकृत करना या हस्ताक्षर करना विनिमय विपत्र की तरह यहाँ पर कोई प्रोसेस नहीं होता है।
अगली एक महत्वपूर्ण विशेषता इसकी ये है कि भुगतान पाने वाले का नाम जरूर उल्लेख करना चाहिए। हो सकता है विक्रेता ही, मैक्सिमम केस में ये होता है कि विक्रेता जो होता है वही भुगतान का प्राप्तकर्ता होता है, तो विक्रेता के नाम का उल्लेख करना चाहिए। लेकिन कई बार इंड्रोजमेंट की कंडीशन बनती है, जैसे कि हमने विनिमय विपत्र में देखा, तो अगर ऐसी कोई कंडीशन बनती है विनिमय विपत्र की तरह, अगर इंड्रोज हो जाता है, बेचान हो जाता है प्रतिज्ञा पत्र, तो जिसके भी हाथ में वो प्रतिज्ञा पत्र लास्ट मोमेंट पे है, जबकि उसमें पेमेंट ड्यू हो जाता है, जब उसमें भुगतान की तिथि आ जाती है, तो जिसके पास है, जिस जो भुगतान का प्राप्त करता होगा उसका भी उल्लेख इसमें किया जाना चाहिए कि किसको देना है फाइनली पैसा। एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि हमने देखा कि वास्तव में इसके दो ही पक्षकार होते हैं, क्रेता और विक्रेता व्यापारी। अगर बाद में ऐसी कोई स्थिति निर्मित होती है कि विपत्र का कोई कहीं बेचान कर देता है अगर विक्रेता, तो जाके उसका तीस-, तीसरा पक्षकार और जुड़ जाएगा। एक विशेषता यहाँ पर हम ये देखते हैं कि स्टाम्प पेपर हमको इसमें यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि लिखित होता है, प्रतिज्ञा पत्र होता है, आ, कोई ना कोई इसके लिए स्टाम्पिंग होना, मुद्रांकन होना बहुत ज़रूरी होता है। तो या तो इसमें क्रेता व्यापारी जो होता है स्टाम्प पेपर का यूज़ करता है, या फिर आ, किसी भी प्रकार के मुद्रांक के टिकट का यूज़ वो कर सकता है। परिपक्वता तिथि भी इसमें महत्वपूर्ण स्थान रखती है, जैसे कि हमने विनिमय विपत्रों में देखा, जो भी निर्धारित तिथि की गई है दो दिन या तीन दिन, उसके आधार पर परिपक्वता तिथि निर्धारित की जाती है भुगतान की, उसका उल्लेख भी विनिमय विपत्र में किया जाता है। ठीक इसी प्रकार प्रतिज्ञा पत्र में भी परिपक्वता तिथि और देय तिथि दोनों का उल्लेख होना बहुत जरूरी है।
विनिमय विपत्र एवं प्रतिज्ञा पत्र में अंतर। पक्षकार के आधार पर विनिमय विपत्र में तीन पक्षकार हो सकते हैं, लेखक, स्वीकर्ता तथा प्राप्तकर्ता, जबकि प्रतिज्ञा पत्र में दो पक्षकार होते हैं, लेखक एवं अदाता। दूसरा, लेखक के आधार पर विनिमय विपत्र लेनदार द्वारा लिखा जाता है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र देनदार द्वारा लिखा जाता है। तीसरा, प्रकृति। विनिमय विपत्र भुगतान का आदेश होता है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र भुगतान की प्रतिज्ञा है। चौथा, स्वीकृति। विनिमय विपत्र में स्वीकर्ता से स्वीकृति आवश्यक है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र में स्वीकृति की आवश्यकता नहीं होती है। प्राप्तकर्ता के आधार पर विनिमय विपत्र का लेखक प्राप्तकर्ता होता है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र का लेखक कभी भी प्राप्तकर्ता नहीं हो सकता।
दायित्व के आधार पर विनिमय विपत्र के भुगतान के लिए स्वीकर्ता उत्तरदायी होता है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र के भुगतान के लिए लेखक उत्तरदायी होता है। मुद्रांक के आधार पर मांग पर देय विपत्र का मुद्रांक लगाना आवश्यक नहीं है, किंतु अन्य विपत्र पर मुद्रांक लगाना आवश्यक है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र के आधार पर प्रतिज्ञा पत्र पर मुद्रांक लगाना आवश्यक है। आलोकन के आधार पर विनिमय विपत्र के अनादरण पर आलोकन आवश्यक है, जबकि प्रतिज्ञा पत्र के अनादरण पर आलोकन आवश्यक नहीं है।